नमस्तार दोस्तों स्वागत है आप सबका मेरे चैनल इमिलेंग इंसाइड में अगर आपने सबस्वाइब नहीं किया है तो अभी सबस्वाइब कर लें और बैल आइकन दबालें तक कोई भी मेडिकर प्रोड़क्ट की जानकारी हो आप तक सबसे पहले बहुत सके मेरा नाम क्या काम करती है कैसे काम करती है क्या इसके एफेक्ट साइड इफेक्ट सबकुछ इस वीडियो में बताऊंगा तो एंड तक बने रहीएगा और बायो से पेफसी क्रीम डॉक्टर से करने वाले दात खाज खुजली इचिंग इरिटेक्शन और फंगल इंफेक्शन के लिए Zydus Company से मार्केट करने है और यह और उलमुट 65 रूपीज का ट्यूब है इन्ग्रिटेंट की बात कररा हूँ इसमें डाला गया है नियो मैसेन फ्लूओसिनलोन और क्लोट्री मैजूल तीन दवाइए इसमें डाली गए यह नियो मैसन फ्लूसिनलों और क्लोट्री मैजूल नियो मैसन एक एंटी बायोटिक है और सोफरा मैसन के जैसा काम करता है तो जहां पर भी आपको दाद खाज खुझली इचिंग इरिटेशन है तो इस क्रीम को लगाते ही नियो मैसन स्किन को रिपैर करने का काम करेगा और खुझला कर या इचिंग करकर के जो भी आपने जखाम कर दिया होगा नियो मैसन उसे भरने का काम करेगा फ्लूसिनलोन एसी टोनाइड एक एंटी बायोटिक है तो इस क्रीम को जब आप उस जगा पर लगाते हैं जहां पर भी आपको इचिंग इडिटेशन है तो उन किटानों को मार डालने का काम करता है फ्लूसिनलोन एसी टोनाइड क्लोट्री माजवल इसमें डाला गया है एक एंटी बायोटिक है तो जैसे ही आप इस क्रीम को जगा पर लगाएंगे तो क्लोट्री म आपको प्रिस्क्राइब किया है तो शौर भी बायोटिक क्रीम खरीदे यह आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देगा दात खाथ खुजली के अगिंस्ट लेकिन दात खाथ खुजली इचिंग इरिटेशन फंगल इंफेक्शन के लिए अक्यला बायोटिक कारगर नहीं ह आपको इसके साथ और भी ट्रीटमेंट करना पड़ेगा ताकि इचिंग एंटी इचिंग कैप्सूल जैंची और एंटी फंगल इंफेक्शन के कैप्सूल आपको लेने पड़ेंगे ताकि आप बायोटिक जल्दी रिजल्ट और और अच्छा रिजल्ट मिले अकेला बायो क्लेट आइस तो शुक्रिया